तो दोस्तों, जहां एक तरफ पटना से हावड़ा के बीच चलने वाली vande bharat express अपनी पूरी ट्रायल रन के बाद वेटिंग लिस्ट में पड़ी है, इंतजार है तो सिर्फ इसे हरी झंडी दिखाने की, लेकिन वहीं एक तरफ यूपी को एक और vande bharat की सौगात मिलने जा रही है। क्या है पूरा माजरा, बात करेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो तो आप देखते हैं लेकिन लाइक नहीं किया करते हैं, सो प्लीज एक लाइक जरूर करिएगा क्योंकि वो हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करती है ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए। नमस्कार, मैं दिलीप शर्मा और आप देख रहे हैं d deep. तो दोस्तों, यूपी में एक और semi high speed V I P train चलाने के लिए vande bharat express चलाने की तैयारियां शुरू हो चुकी है, जहां हाल ही में गोरखपुर लखनऊ vande bharat express का इनॉग्रेशन हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था और फिर vande bharat का विस्तार prayagraj तक भी किया गया था। लेकिन अब वहीं एक और vande bharat के इनॉग्रेशन के लिए यूपी में तैयारियां जोरों शोरों पे है। बात करें इसके रूट को तो वो होगी संगम नगरी prayagraj से ताज नगरी आगरा के बीच। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश के हर एक रूट पे vande bharat train चलाने के लिए ऐलान किया है। ऐसे में रेलवे बोर्ड दिल्ली की ओर से नई vande bharat express के संचालन के लिए सभी जोनों से रिपोर्ट मांगी गई है और इसी रिपोर्ट में उत्तर मध्य रेलवे एन सी आर मुख्यालय ने अपनी रिपोर्ट के साथ prayagraj आगरा रोड पर नई vande bharat express चलाने का प्रस्ताव भेजा है। प्रस्ताव में ऐसा बताया गया है कि यूपी में टूरिज्म ज्यादा है। prayagraj आगरा vande bharat express के संचालन का प्रस्ताव उत्तर मध्य रेलवे के principal chief commercial manager Prabhat Ranjan की ओर से रेलवे बोर्ड को भेज दिया गया है। prayagraj और आगरा दोनों ही शहर पर्यटन के लिए मशहूर हैं। धार्मिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक स्थलों पर पर्यटकों की संख्या लगातार बढ़ रही है। चार सौ बावन किलोमीटर की इस रूट पर दोनों शहरों को जोड़ने वाली लग्जरी ट्रेन होनी ही चाहिए, जो कि कम समय में सुविधाजनक यात्रा प्रदान कर सके। प्रस्ताव में ऐसा भी बताया गया है कि यूपी टूरिज्म का आंकड़ा रिकॉर्ड तोड़ है। prayagraj में प्रतिदिन अट्ठाईस हजार चार सौ चौसठ तो आगरा में रोज इकहत्तर हजार तीन सौ बासठ टूरिस्ट आते हैं। एन सी आर की रिपोर्ट के मुताबिक इस रूट को फाइनल किया गया है। बात करें इसके पूरे रूट को तो prayagraj आगरा vande bharat को prayagraj जंक्शन से कानपुर सेंट्रल, इटावा, टुंडला जंक्शन होते हुए आगरा कैंट तक ले जाने का प्रस्ताव है और इसमें लगने वाले पूरे समय की बात करें तो वो होगी पाँच से छह घंटे, जो कि ऑफिशियल रिपोर्ट आने के बाद पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी। सो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बाकी वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।